Hey guys, welcome to tech with Bihari. मेरा नाम विवेक है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे जो है आप mi account पे अपना जो है photo upload कर सकते हैं, मतलब कि आप अपना प्रोफाइल photo लगा सकते हैं एम आई के अकाउंट पे। सो दोस्तों हम वीडियो स्टार्ट करें उनसे पहले चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। साथ ही आप हमें सोशल मीडिया पे फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यहाँ पे हम दो तरीका बताने वाले हैं जिसके मदद से जो है आप एम आई के अकाउंट पे अपना प्रोफाइल photo upload कर सकते हैं। सो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं बिना टाइम गवाए हुए। सबसे पहले तरीका में आपको क्या करना, अपने फ़ोन के सेटिंग में आ जाना है। यहाँ से हम सेटिंग पे आएंगे और स्क्रीन को थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो देखिए एक ऑप्शन मिलेगा आपको mi account का। तो अगर आप यहाँ पे अपना साइन इन नहीं किए होंगे अकाउंट तो सबसे पहले आप यहाँ पे साइन इन कर लेंगे अपना Mobile नंबर या अपना यूजर आईडी और पासवर्ड के साथ। तो हमने यहाँ पे साइन इन करके रखा है, डायरेक्ट हम इसको ओपन करते हैं। तो देखिए हमारा अकाउंट ये है, हम जो है इस पर क्लिक करेंगे। अब अपने अकाउंट पे यहाँ पे हम क्लिक करते हैं तो यहाँ से हमको प्रोफाइल photo का ऑप्शन मिलता है। इस प्रोफाइल photo पे आ जाएंगे। यहाँ से हमको दो ऑप्शन मिलता है, एक टेक photo एक चूज photo. तो हम चूज photo पे जाएंगे अगर हमें डिवाइस से चूज करना है तो। और उसके बाद यहाँ से जो है आप अपना कोई भी एक photo सेलेक्ट कर लीजिए और इसे यहाँ से क्रॉप करके यहाँ से ओके कर दीजिएगा। थोड़ा सा वेट कीजिएगा, आपका जो photo है वो चेंज या अपलोड यहाँ पे हो जाएगा। लेकिन ये जो तरीका है ये हर एक के फ़ोन में काम नहीं करता है। सो चलिए एक और तरीका है जिसके मदद से जो है आप अपने mi account पे प्रोफाइल photo जो है अपलोड कर सकते हैं, लगा सकते हैं। चलिए उस तरीका को भी मैं यहाँ पे डिस्कस कर दे रहा हूँ। सो दूसरा तरीका को जानने के लिए आपको क्या करना है, अपने फ़ोन के क्रोम ब्राउज़र में आना है या कोई भी ब्राउज़र यहाँ पे यूज कर सकते हैं। चलिए यहाँ से जो है हम क्रोम ब्राउज़र यूज करते हैं और क्रोम ब्राउज़र के सर्च बार में आपको सर्च करना होगा। इसके सर्च बार में आपको एक जो है वेबसाइट सर्च करना है। तो यहाँ पे आके आप सर्च कीजिएगा एम आई क्लाउड करके। तो यहाँ से हम जो है एम आई क्लाउड सर्च करते हैं। जैसे ही यहाँ पे आप एम आई क्लाउड सर्च करेंगे तो आपको यहाँ पे देखिए सबसे पहला नंबर का लिंक मिलेगा एक्सोमी क्लाउड करके। तो आपको इस पे जो है क्लिक करना है। सो चलिए यहाँ से हम इस पे क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे देखिए आपके सामने जो है इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो इसे सबसे पहले अगर लैंग्वेज चेंज करना चाहते हैं तो नीचे आपको ऑप्शन मिलता है, लेकिन अगर आप हिंदी में यूज़ करना चाहते हैं तो आप आगे बढ़ सकते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे जो है अपना साइन इन करना है, मतलब कि आपको अपने अकाउंट से यहाँ पे साइन इन करना होगा। तो इसके लिए mi account sign in पे जाएंगे, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पे आपको जो है अपना डिटेल फिल करना होता है लॉगिन करने के लिए। तो यहाँ पे सबसे पहले आप अपना फ़ोन नंबर डाल दीजिए या ईमेल आईडी डाल दीजिए। अगर आपको mi account पता है तो वो डालेंगे। तो जो भी चीज़ यहाँ पे आपको पता है वो फिल करेंगे और उसके बाद आपको यहाँ पे अपना जो है पासवर्ड फिल करना है। अगर आपने यहाँ पे साइन इन नहीं किया है तो आप जो है नीचे खाता बनाए पे जा सकते हैं न्यू अकाउंट पे। और अगर आपको अपना पासवर्ड पता नहीं है तो फ़ोन नंबर से जो है यहाँ पे आप साइन इन कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे चूज कर लेंगे आपको क्या चीज़ से जो है साइन इन करना है। मेरे को मेरा पासवर्ड याद है तो हम जो है पासवर्ड पे जाएंगे। तो यहाँ से हम अपना ईमेल आईडी या फ़ोन नंबर जो भी है, और उसके बाद पासवर्ड डाल के साइन इन करें, हम जो है ऑप्शन इस पर क्लिक करेंगे। तो चलिए हम ये प्रोसेस पहले कर लेते हैं। सो यहाँ पे हमने अपना दोनों इन्फॉर्मेशन फिल कर दिया, हम साइन इन पे क्लिक करते हैं। तो चलिए यहाँ से हम साइन इन पे क्लिक कर दिए हैं। उसके बाद हमको बोला जाता है कि हमारा जो पासवर्ड है वो सेव रखना है या नहीं, तो हम यहाँ से नेवर पे क्लिक कर देते हैं। तो उसके बाद आपको देखिए इस तरह का जो है इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो यहाँ से आपका सारा इन्फॉर्मेशन भी मिलता है, लेकिन यहाँ पे आपका प्रोफाइल चेंज करना है तो आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे आपको ऑप्शन दिख रहा है एरो, तो यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। यहाँ से हम क्लिक करेंगे तो देखिए हमारा ऑप्शन इस तरह का आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको अकाउंट का ऑप्शन मिलेगा, अगर इंग्लिश करके रखे होंगे तो, और नहीं तो हिंदी में होगा तो खाता का ऑप्शन मिलेगा। तो आप जो है अकाउंट या खाता जो भी दिख रहा है यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आपका जो अकाउंट है वो ओपन हो जाएगा। उसके बाद सिंपली क्या करना है, आपको यहाँ पे राइट साइड में एक आपका नाम या कोई photo दिख रहा होगा तो आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। सो हम चलिए इस पर क्लिक करते हैं। यहाँ पे हमको देखिए एक ऑप्शन दिखेगा प्रोफाइल photo का, तो यहाँ से हम प्रोफाइल photo पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे ब्राउज करे का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे नीचे आपको photo का साइज़ दिया जाता है कि photo जो है दस एम बी से कम की होनी चाहिए, J P G, P N G और जे पी ई जी के फॉर्मेट में होना चाहिए। तो यहाँ से हम कोई भी एक photo जो है सेलेक्ट कर लेंगे, ब्राउज करें इस पर क्लिक करके, और अपने डिवाइस से कोई भी यहाँ पे एक photo सेलेक्ट कर लेंगे। तो चलिए यहाँ से हम एक photo सेलेक्ट कर लेते हैं। जैसे कि मेरे केस में एक ये photo है, तो यहाँ से हम जो है इस पर क्लिक करते हैं और यहाँ से इसका जो है साइज हमको बोला जाता है कि अपना साइज जो है रिसाइज कर लीजिए, कितना साइज आप यहाँ पे लगाना चाहते हैं। उसके बाद यहाँ से आपको सबमिट का ऑप्शन मिलेगा, आप सबमिट पे क्लिक कीजिएगा। थोड़ा सा वेट कीजिएगा, आपका जो प्रोफाइल photo है वो चेंज हो जाएगा। तो, तो दोस्तों ये था दो तरीका जिसके मदद से जो है आप एम आई के अकाउंट पे अपना photo जो है चेंज या लगा सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइए। इसी वीडियो के लिए आप हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए हमें दीजिए थोड़ा सा समय, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द।